Gajar ka halwa तो आपने कई बार बनाया होगा, बट आज का गाजर के हलवे में क्या स्पेशल है? बहुत ज़्यादा स्पेशल है। इसे ना ही हम कद्दूकस करेंगे, ये 10 से 12 मिनट में बन जाएगा और ना ही इसमें शुगर का यूज़ करेंगे, ना ही मिश्री का। तो क्या ऐसा डाले जिससे गाजर का हलवा मीठा भी बनेगा और हेल्दी भी, आइए देखते हैं इस वीडियो में। हेलो फ्रेंड्स और welcome back to my channel. चलिए आज बनाते हैं एकदम यूनिक, एकदम डिफरेंट स्टाइल गाजर का हलवा जो 10 से 12 मिनट में तो बन ही जाएगा, साथ ही में इसे कद्दूकस करने की भी मेहनत नहीं लगने वाली है और इसमें ना ही हम चीनी का ना ही हम मिश्री का यूज़ करने वाले हैं। तो फिर कैसे बनाएंगे ये देख लेते हैं। तो लाल लाल गाजर अभी मार्केट में काफ़ी आ रहे हैं, तो क्यों ना इससे एकदम डिफरेंट स्टाइल गाजर का हलवा बनाया जाए। तो आप रफली बस गाजर को कट कर लीजिए। चलिए मेजरमेंट के लिए हम यहाँ एक बोल ले लेंगे और मेजर कर लेते हैं, उसके अकॉर्डिंगली ही फिर हम सारे दूसरे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो ये देखिए आधा कप ये है फ्रेंड्स गाजर। अब मैंने यहाँ प्रेशर कुकर ले लिया है, इसमें एक चम्मच घी ऐड कर लेंगे और गाजर को सबसे पहले इस घी में भूनेंगे दो मिनट के लिए। ऐसा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे इसका जो कलर है एकदम निखर के आता है। आपको कोई और चीज़ कलर जैसे फूड कलर इसमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही में इसमें फ्लेवर के लिए हम डाल देंगे तीन इलायची। इलायची को खोल के डालेगा और ये कलर देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट भुनने के बाद कितना बढ़िया लाल कलर आ गया है गाजर का। अब आधा कप गाजर था तो एक कप मैं दूध ले लूँगी और दूध थोड़ा सा पहले डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। हम इसे प्रेशर कुक करने वाले हैं फ्रेंड्स, जिससे बहुत ही जल्दी ये हमारा बन जाएगा और सेकंड इसका टेक्सचर एकदम बढ़िया आएगा। थोड़ा सा और दूध मैं डाल देती हूँ, बहुत ज़्यादा दूध भी नहीं डालेगा, अदरवाइज सीटी लगाने के टाइम पे पूरा दूध बाहर निकल जाएगा। तो इस टिप का भी ज़रूर ध्यान दें। अब प्रेशर कुकर को बंद कर लिया है, मीडियम फ्लेम पे दो सीटी लगा लेते हैं। प्रेशर निकलने के बाद आप ओपन करें और ये देखिए दूध जो है वो मावा बन चुका है फ्रेंड्स, इसलिए हम मावा पनीर कुछ भी इसमें नहीं डालने वाले हैं और ये परफेक्टली कुक भी है, इसलिए ज़्यादा दूध भी नहीं डालेगा, अदरवाइज सीटी से बाहर आ जाएगा। इस बात का ज़रूर ध्यान दें। इसे इस तरह से स्मैश कर ले चमचे के हेल्प से, या मैं क्या करती हूँ ये स्मैशर के हेल्प से कर लेती हूँ। इससे जो परफेक्ट टेक्सचर चाहिए हमें हलवे का वो हमें मिल जाएगा। गैस को अभी ऑन कर लेना है और इसे अच्छी तरह से आप स्मैश कर ले, एक भी बड़ा पीस रहना नहीं चाहिए। हार्डली तीस चालीस सेकेंड लगेंगे इस प्रोसीजर में। अब इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं, देखिए एकदम परफेक्ट। अब इसमें डाल देते हैं दूध। दूध अब जो बचा है उसको भी हम दो हिस्सों में डालेंगे, यानी बैचेस में हम डालेंगे। थोड़ा सा हम दूध डालेंगे और फिर इसे मिक्स करके कुक होने देंगे।
जब इसमें बॉईल आ जाए, यहाँ हम मीडियम फ्लेम का ही यूज़ करेंगे और लगातार चलाते जाएँगे, तभी ये हलवा 10 से 12 मिनट में बन जाएगा। अब दूध में बॉईल आ चुका है, तब मैंने दूसरा बाकी जो दूध था वो भी मैंने ऐड कर लिया। यहाँ मैंने फुल क्रीम दूध का यूज़ किया है। अब अच्छी तरह से इसे मिलाते जाएँगे और पकाते जाए इस हद तक कि ये देखिए बड़े बड़े बबल्स आना शुरू हो चुके हैं और दूध भी रिड्यूस हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे गुड़। एक चौथाई कप से थोड़ा सा कम मैं यहाँ गुड़ का यूज़ कर रही हूँ और गुड़ को हम बैचेस में डालेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। जब गुड़ मेल्ट हो जाए इसके बाद हम दूसरा गुड़ ऐड करेंगे। ऐसा करने से दो बातें होती है, एक तो जो हमारे हलवे का टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है और दूसरा इसका कलर एकदम निखर के आता है, आपको कोई फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक तो आपको उसको घी में रोस्ट करना है सबसे पहला स्टेप कलर के लिए, और दूसरा स्टेप आप शुगर डाल रहे हो या गुड़ डाल रहे हो आप बैचेस में डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और इसको पकाते जाएँ और आप देखेंगे कि हलवे का कलर एकदम बेस्ट आया है। अच्छा, गुड़ की क्वांटिटी एक चौथाई कप है, आप उससे थोड़ा सा कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं, आपको जैसा मीठा पसंद हो। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ अच्छी तरह से कुक हो चुका है और गुड़ डालने की वजह से जल्दी से कुक हो जाता है। अनलाइक कि शुगर डालते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। इलायची जायफल का पाउडर डाल देंगे फ्लेवर के लिए और ड्राई फ्रूट्स को भी ऐड कर लेंगे और एक मिनट के लिए और इसे चला देंगे। ये परफेक्टली डन है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं इसका कलर, इसका टेक्सचर देखिए 10 से 12 मिनट में ये बन जाता है। और क्या चाहिए, चलिए फटाफट से इसे सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर बताइएगा। एकदम डिफरेंट स्टाइल ये Gajar ka halwa है, आप ज़रूर एक बार ट्राई करें, आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। अब जो गिल्ट होता है कि हमने इतना शुगर, इतनी कैलोरी इंटेक कर ली, तो गुड़ खाइए जो आपकी बॉडी को गर्म भी रखेगा और ये हेल्दी वर्जन भी है। ट्राई करिए ये रेसिपी और आपके फीडबैक ज़रूर दें। मुझे तो गर्मा गर्म Gajar ka halwa खाना पसंद है, आप बताएं आपको कैसा पसंद है Gajar ka halwa खाना, ठंडा या गर्म, और कौन सी सिटी से आप ये वीडियो देख रहे हैं। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ऐसे ही रेसिपीज़ देखने के लिए। Till then take care, bye bye.